हेलो जी सच्छी काल स्वागत है आपका बहुत-बहुत हमारे चैनल में तो ब्लॉग की शुरुआत की है मैंने शॉप से क्योंकि मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि शॉप पे आने के बाद मेरा किस तरह का रोटीन रहता है और घर के कामों को मैं किस तरह से करती हूँ तो तकरीबन 9.30 के बीच में मैं सारे काम खतम करके शॉप पे आ जाती हूँ तब तक जोती जो है वो शॉप को उपन कर लेती है और उसके बाद आते ही मेरा पहला काम होता है एक आत जो मेरे अंदर गौसिप फसा हुआ है वो मैंने जोती को डिलीवर करना है ठी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही अच्छा फेस्वाश मुझे एक क्वेरी आई थी के ओपन पोर्स के लिए एक अच्छा सा फेस्वाश बताएं सबसे पहले को यहाँ थोड़ी सी डिस्टर्बंस जो है वो सकती है लेकिन गर्मी बहुत है तो मैं फैन आपक पोर्स के लिए यह बहुत ही बढ़िया है और इसे हम नॉर्मल टू ऑईली स्किन वाले यूज कर सकते हैं ड्राइ स्किन वाले से यूज ना करें क्योंकि यह हमारी स्किन में से ऑईल को रिड्यूस करने में हमारी थोड़ी सी हल्प जो है वो करता है लेकिन नैच्रल ग्लो में लेलिय कान वो देशिवा यह स्किन वाले यह बहुत है सिवारा थाइश यह बहुत ही इसमें जब भाट है इक उसको करता हैं लेजिकोंन पाले नेच्री बढ़िया है लेकिन ने आलिव को इसमें बहुत अच्छे तरonce यू papunormat लिए और अजए और ऑन रलींधाया है और बाकी जो इसमेंий इंडियन्ट सेंड़ 코로나 INSライム ये इंडनों एींडियों जिर जाएंडियेंट जैसे में चीज़ें फ रख चीजिवें इस रिख गिंडीयों। अटहरें भाय चीज़ें, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में तो पहले सीटी बजने की त्यारी पर आप से बात करते हूं अभी बजी नहीं है और यह दुपहर का टाइम है और सवातीन के आसपास टाइम होगा हरिस्पी स्पूल से आ रही है तो हरिस्पी को लेके मैं ऊपर आती हूं और फुली ऑर्टिमेटिक में और बहुत सारे काम जो है अब करके जाओंगी एक घंटा उपर रहूंगी चाय लेके जाओंगी जोती को और तब मैं छोटे-छोटे काम कर जाओंगी मैं आपको बाग कैमरा से दिखाती हूं चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अच्छा लगता है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें तो दुपेहर को जब हरित्वी स्कूल से आती है तो मैं उसके साथ थोड़ी देर के लिए उपर आ जाती हूं और जो चोटे-मोटे काम करने होते हैं वो कर लेती हूं जैसे आज मेरा लंच का मैनू था क कुछ जादा बासी खाना नहीं होता और फिर मुझे शाम को हरित्वी को टाइम देना है उसे खुले में उसके साथ खेलना है या खुद भी सैयर करनी है तो फिर ऐसा होता है कि शौप पे पूरा दिन रहने की वज़़ा से बहुत ज़दा थकावट हो जाती है और तीन-चा काम थोड़ा सा प्री प्लान रखती हूं और यहां पे चावल बन गए थे डाल को तड़का लगाना है और साथ मैं ने यहां पर पनीर भी बनाया है मैं पनीर भी घर पे बनाती हूं तीन-चार दिन दूद चोडती रहती हो फिर तीसरे चोथे दिन जाके जो है वो मैं पनी कभी मैं निम्बू डाल लेती हूं निम्बू नहीं है तो जो वाइट वीनेगर हमारे पास प्लेइन सिर्का होता है वो मैंने रखा होता है उसको थोड़ा सा डाल के बहुत एजली जो है वो पनीर बन जाता है तो यह चोटे-चोटे जो काम होते हैं जैसे देही लगाना वो म जोटे-चोटे कामों के लिए टाइम-टू-टाइम हेलपर आएगी इस तरह से नहीं आएगी और जब तक यह में चीजे खुद कर सकती हूं मुझे खुद करने में तसल्ली आती है किसी के ऊपर मैं चीजे नहीं छोड़ सकती और बहुत सारी रीजन्स हैं इसके पीछे के करती हूं यार बोड़ी को जितना चलाओगे अच्छा रहेगा जब रेस्ट की जरूरत होती है तब रेस्ट कर लेते हैं ऐसा नहीं है लेकिन जब आप अकेले हो आपके कंदों पर बहुत सारी जिम्मेदारियां होती है शौप देखनी है आपको अपना बच्चा देखना है पढ़ाई देखनी है अपनी डाइट देखनी है उसे भी बच्चे को भी एक हाल्वी डाइट देनी है तो आप इस तरह से बैठ जाओगे तो नहीं चलेगा तो यहां पर मैंने पनीर का पानी निकाल दी है लेकिन हमें कभी भी पूरा पानी नहीं निकालना क्यूंकि जब ह वो पहले ही decided होता है कि कब क्या बनेगा तो उसके according जो चीजे बननी होती है उसकी एक दिन पहले त्यारी होती रहती है जब pre-plan होता है तो आपका time waste नहीं होता नहीं तो कई बार सोचने में time चल जाता है और कहीं पार आपका मान है पनीर बनाने का तो पनीर नहीं बना हुआ इसे भी हो जाता है और सारे बरतन यहां पर मैं दो दूंगी और फिर शाम को हम आके इने लगाएंगे और सारी किचन को जो है अच्छे से साफ कर दे दूंगी पिछले ब्लॉक पर मुझे कमेंट आया था कि यार आखिर आप भी तो इनसान हो तो इतनी अनर्जी कहां से ला आते ही बस हात्मू धोया हरिथवी को कुछ हलका फुलका खाने को दिया क्योंकि अभी डिनर में थोड़ा सा टाइम है तो जस्ट उसको मैंने आइटिंग केक बना के रखा था हां केक के दो पीसेज दिये और मैंने आते ही इमली चड़ाई है क्योंकि पिछले कल मैंने इमल पूड़ा है देहीं डाला है एक हरी मिश्डाली है प्याज ट्रमाटर काला नमक ये डाल के बस इन सब को मुझे ग्राइंड कर देना है और एक अच्छी सी ग्रीन चटनी टेस्टी सी बना के कंटेनर में डाल के रख लूँगी पूरा हफता हरिथवी के लंच में ये काम आ अच्छी सी बस बाद आखे लिए अकली जान ये कर वो कर कब तर कर पता ही नहीं है थोड़ा उपर टेहल लूँगी मैं भी 15 मिनट का वाक हो जाएगा मेरा भी और रिथवी का भी हो जाएगा अब भी पहले नहीं आती थी बहुत गर्मी थी अब भी भी बहुत गर्मी है लेकिन 2-4 दिन से शुरू किया है जब डिनर का मुझे कोई स्ट्रेस नहीं होता ना डिनर बना होता है क्योंकि बच्चे के साथ आपको प्री रेडी रहना पड़ता है बच्चे को जब भूख लगेगी वो वेट नहीं करेगा तो मौसम अच्छा हो रहा है शायद बारिश हो जाए नहीं है शाम का टाइम जो होता है ना वो रित्वी के लिए बहुत अच्छा होता है खुले आंगन में उसे खेलना बहुत पसंद है तो बस वो अपनी मर्जी करती है और मैं कभी भी उसे नहीं रोकती उसको जो करना है वो करे बस इंजॉई करे मेरा वाक हो गया तकरिबन 20 मिनट का और मैं बैठी हूँ थोड़ी सी रेस्ट पर और यह बंदा ना उपर तारे लगी हुई है जैसे कपड़े सुखने डालने के लिए तो वो क्लिप्स होती है ना प्लोथ क्लिप्स जो कपड़ों पे लगाते है उसको तारे जा रही है पर हरित्वी को अच्छे से रगड के नहलाती हूँ क्योंकि सुबह मैं उसको नहीं नहलाती सुबह वो खुद नहाती है शाम को उसके मैं अच्छे से रगडाई चाड़के उसको करती हूँ और इस टाइम पर मैंने हरित्वी को जो है वो खाना खाने के लिए दे दिया था एक साइड पे मैंने इमली की चट्नी की त्यारी की क्योंकि संडे को ये चट्नियां नहीं बन पाई थी मेरे पास समान नहीं था रेड चट्नी उस दिन थी तो मैंने सोचा चलो आज समान आ गया है ग्रीन चट्नी का और जी कह लिए मेरी जंदगी में मेरे में बहुत positivity और बहुत energy आती है जब मैं दुखी होती हुँ ना कि कोई चीज मुसे पिंच कर गी जब मेरा depression बहुत हावी हो गया तो बस भगवान के आगे बैठ जाना है पाठ लेके रोना है खूब रोना है बस भगवान के आगे रोना है और उससे हिम्मत मांगनी है बस और सारा दिन में इसी लिए भी बीजी रहती हूं कि मेरे दिमाग में ऐसा कोई थौट ना आए जो मेरे अंदर नेगिटिविटी लेके आए तो यहां पर रेड चटनी बन गई थी अच्छे से क्लीन हो गई है चटनी को ठंडे होने के लिए रख दूँगी तांकि फिर सोने से पहले इसे भी एक कोंटेनर में भरके मैं फ्रिज में रख दूँ बस ऐसी चीजे जब और डेडी बनी होती है और जैब अब अब जी हो गया है बस सारी लाइट्स ओफ करेंगे अब हरित्वी के साथ टाइम स्पेंड करेंगे और सारे कपड़े दूल गे थे उनको रखा यह अच्छे से सूखे नहीं है और यह मेरी फिशे इनको गुड़ नाइट करेंगे इनकी लाइट ओफ और यह टाइम होता है आठ बजे के राउंड अब मुझे आधा गंटा हरित्वी की स्टडी पे देना है डेड़ दो गंटा मैं उसे शौप पर पढ़ा लेती हूं आधा गंटा रात को फिर एक रिवीजन होती है जो मैं मतलब जो उसे पढ़ाना है उसको पका कर देना है उ आधा गंटा बैठ के रेस्ट भी कर ली नीन बहुत आ रही है पोने नो का टाइम है बस मैं और हरित्वी दोनों सो जाएंगे और मैं हरित्वी को स्पेशली ही नहीं सुलाती दोनों सो जाते है आःम से और यह लास्ट ड्रिंक है मेरा दिन का पुदीने की चाह इफ यू आ यह आपको बहुत ज़्यदा हेल्ट फुल रहेगी थैंक यू वेरी मच पूर वाचिंग अस सर्शी का चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें थैंक यू